Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए, उत्तराखंड स्टैटिक जीके का एक महत्वपूर्ण टॉपिक आज डिस्कस करेंगे। इसमें हम देखेंगे उत्तराखंड राज्य की जो प्रमुख नगर पालिकाएँ हैं उनका गठन कब हुआ था। बिल्कुल ऑफिशियल और एक्यूरेट डेटा है, बिल्कुल ऑथेंटिक डेटे के साथ आज यहाँ पे पूरा टॉपिक डिस्कस करेंगे। और ये टॉपिक इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इस टॉपिक से आपके हर ग्रुप सी एग्जाम में एक क्वेश्चन बनता है। कभी पूछ लेता है वो मसूरी नगर पालिका कब बनी थी, कभी पूछ लेता है एग्जामिनर की नैनीताल नगर पालिका कब बनी थी, और कभी पूछ लिया जाता है कि हाल में ही उत्तराखंड में कौन से नगर निगम बनाए गए थे। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट आपके आज इस टॉपिक के बाद क्लियर हो जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, छोटा सा टॉपिक है लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके ग्रुप सी एग्जाम्स के लिए। तो चलिए देखेंगे यहाँ पे। तो देखिए, वेरियस बुक्स में अलग-अलग डेटा दिया हुआ है दोस्तों, इससे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाता है। जैसे कि हमारा नैनीताल नगर पालिका कब बनी, तो नैनीताल नगर पालिका कहीं पर 1845 दिया हुआ है, कहीं पर 1842 दिया हुआ है। ऐसे मसूरी की भी बात करते हैं तो कहीं पर 1842 है, कहीं पर 1843 है, ठीक है, और कहीं पे हमारा देखने को मिलता है 1873। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि वास्तविक इनकी जो गठन तिथि है तो वो क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उत्तराखंड में जो नगर निगम या नगर पंचायत या नगर पालिका बोलूँ मैं, इसकी शुरुआत कब से होती है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, भारत की अगर हम बात करते हैं तो भारत में सबसे पहले नगर पालिका का गठन होता है सोलह सौ सत्तासी में। 1687 में भारत में पहली नगर पालिका का गठन होता है। कहाँ पे? मद्रास में, ठीक है। तो भारत की पहली नगर पालिका कौन सी होगी, कभी क्वेश्चन बनेगा जीएस में भी, तो, तो आपका आंसर होगा मद्रास, ठीक है। तो मद्रास चेन्नई भारत की पहली नगर पालिका थी। इसके बाद देखिए दोस्तों, हमारा क्या होता है, 1842 का जब टाइम चल रहा होता है, 1842 के वर्ष में क्या होता है, एक एक्ट लाते हैं ब्रिटिश हुकूमत, जिसको हम जानते हैं द बंगाल पीपल्स एक्ट, ठीक है। इसको हम जानते हैं द बंगाल पीपल्स एक्ट. तो द बंगाल पीपल्स एक्ट के अंतर्गत क्या होता है कि 1842 में मसूरी को, 1842 में मसूरी को तथा 1845 में नैनीताल को म्यूनिसिप-, म्यूनिसिपल सिटी बनाने का एक यहाँ पे प्रयोग किया जाता है, जो कि बिल्कुल असफल रहता है, ठीक है। यानी कि स्थानीय नगरीय स्वशासन की शुरुआत करने की कोशिश की जाती है, लेकिन उत्तराखंड में ये फेल हो जाता है 1842 में मसूरी में और 1845 में हमारा नैनीताल में, ठीक है। तो यहीं पर सबसे बड़ी शंका होती है कैंडिडेट्स को, जिसकी वजह से एग्जाम में क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों, आपको पता है भारत में 1850 में एक अधिनियम आता है, बहुत महत्वपूर्ण है, जिसको हम जानते हैं स्थानीय स्वशासन अधिनियम, ठीक है। स्थानीय स्वशासन अधिनियम यानी कि लोकल गवर्नेंस एक्ट इसको बोला गया। इसके तहत क्या होता है दोस्तों, 1850 के इस एक्ट के तहत ही उत्तराखंड में पहली मान्यता प्राप्त नगरपालिका का गठन किया जाता है, जिसको हम जानते हैं lake city of Uttarakhand Nainital के नाम से। तो यहाँ से शुरुआत होती है उत्तराखंड में नगरपालिका, नगर पंचायत या मैं बोलूँ नगर, जो हमारे नगर निकाय प्रणाली की एक ऑफिशियल शुरुआत तो 1850 से इसको माना जाता है, ठीक है। तो चलिए आप देखेंगे फिर जो प्रमुख हमारे हिल स्टेशन या प्रमुख शहर हैं, इनकी स्थापना किस वर्ष होती है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए नैनीताल नगर पालिका की मैं बात करता हूँ। तो नैनीताल नगर पालिका की स्थापना होती है तीन अक्टूबर 1850। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है नैनीताल नगर पालिका उत्तर भारत की पहली मान्यता प्राप्त नगर पालिका थी। स्थानीय स्वशासन एक्ट के अंतर्गत उत्तर भारत की नगर पालिका बनने वाला पहला शहर कौन सा था? तो आपका आंसर हो जाएगा नैनीताल, ठीक है, तीन अक्टूबर 1850। बहुत ही महत्वपूर्ण है, अच्छे से इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो बहुत से लोग ये समझते हैं कि उत्तर भारत की जो पहली नगर पालिका थी वो शिमला थी, शिमला, क्योंकि शिमला को भी डेवलपमेंट बहुत अच्छा किया था हमारे ब्रिटिशर्स ने, ठीक है। तो शिमला को बहुत लोग लगा लेते कि पहली हमारी नगर पालिका थी उत्तर भारत की, लेकिन ऐसा नहीं है। शिमला को नगर पालिका, जो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला, इसको नगर पालिका बनाया गया था हमारा अठारह सौ इक्यावन में, दिसंबर अठारह सौ इक्यावन में शिमला नगर पालिका बनती है। लेकिन उत्तर भारत की पहली नगर पालिका कभी क्वेश्चन आएगा तो आपका आंसर नैनीताल, ठीक है, बिल्कुल डाउट नहीं रखना। ऑप्शन आएंगे नैनीताल, शिमला, कसौल या हमारा डलहौजी सिटी, जो भी है हमारा ज़्यादातर हिमाचल के ऑप्शन देगा आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो आपको ये याद रखना है कि हमारा नैनीताल ही सबसे पहले नगर पालिका बना था, ठीक है, बिल्कुल क्लियर हो गया ना। चलिए अब आगे देखते हैं। इसके बाद बात करते हैं अल्मोड़ा नगर पालिका की। तो अल्मोड़ा नगर पालिका इसका गठन हुआ था 1864 में, अठारह में। इसके बाद टिहरी गढ़वाल का जो नगर पालिका है इसकी स्थापना होती है अठारह में, ये भी ध्यान रखेंगे। फिर हम बढ़ते हैं आगे मसूरी। तो मसूरी नगर पालिका देखिए इसकी स्थापना है 1873, अठारह सौ तिहत्तर। अच्छे से याद रखिए, बहुत बार पूछता है, या तो नैनीताल पूछता है या मसूरी पूछता है। ज़्यादातर मैंने नोट किया है नैनीताल और मसूरी को बहुत बार पूछा गया है। अल्मोड़ा और इसके साथ साथ जो हमारा पौड़ी है ये भी थोड़ा महत्वपूर्ण है, तो इनको भी याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं हल्द्वानी। तो हल्द्वानी को नगर पालिका का दर्जा मिला था 1942 में। और वहीं बात करो हल्द्वानी को नगर निगम का दर्जा मिला दोस्तों 2011 में। नगर निगम क्या होते हैं? तो नगर निगम नगरीय जो हमारी प्रणाली है, नगरीय जो हमारी प्रणाली होती है उसका सबसे बड़ा निकाय होता है, ठीक है। जैसे हमने पंचायती राज पढ़ा ना, ग्रामीण स्तर पे हमारे ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत, तो हमारा ये पंचायती राज व्यवस्था थी। ऐसे नगरीय निकाय प्रणाली में भी तीन स्तर होते हैं। सबसे पहले नगर पंचायत होता है, जहाँ पर जनसंख्या हमारा पाँच हज़ार के आसपास रहती है, तो नगर पंचायत गठन करने का हमको मौका मिल जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं नगर पालिका। तो नगर पालिका की जो कंडीशन रहती है पचास हज़ार से ऊपर की जनसंख्या रहती है। और नगर निगम की बात करें तो पाँच लाख से ऊपर की जनसंख्या जो अगर है किसी शहर की तो वो नगर निगम घोषित कर दिया जाता है, ठीक है। तो हल्द्वानी को नगर निगम बनाया गया था दो हज़ार ग्यारह में। इसके बाद बात करते हैं पौड़ी गढ़वाल। तो पौड़ी गढ़वाल को नगर पालिका घोषित किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में, नाइनटीन फिफ्टी सेवन, ठीक है, महत्वपूर्ण है, अच्छे से याद रखिएगा।
हो सकता है देखिए कभी हल्द्वानी ना पूछ के आपसे काठगोदाम भी पूछ सकता है कि काठगोदाम नगर पालिका की स्थापना कब हुई थी। तो हल्द्वानी काठगोदाम में कन्फ्यूजन नहीं होना है, ठीक है, एक ही चीज़ है, कन्फ्यूज नहीं होना है यहाँ पे। तो हल्द्वानी काठगोदाम नगर पालिका 1942। इसके बाद बात करते हैं देखिए देहरादून, तो देहरादून नगर पालिका गठित हुई थी अट्ठारह सौ सड़सठ में, 1867, और देहरादून को नगर निगम का दर्जा मिला 2003 में। और यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट क्या निकलता है, उत्तराखंड राज्य का पहला नगर निगम कौन सा था? तो उत्तराखंड राज्य का पहला नगर निगम बनने वाला शहर देहरादून ही था, ठीक है, 2003 में, याद रखेंगे। इसके बाद हरिद्वार की बात करते हैं तो हरिद्वार को नगर पालिका का दर्जा मिला उन्नीस सौ अड़सठ में और वहीं नगर निगम का दर्जा मिला 2011 में, ठीक है। तो 2011 में नगर निगम बना हरिद्वार और नगर पालिका उन्नीस सौ अड़सठ में। और रुड़की की बात करते हैं तो रुड़की को नगर पालिका का दर्जा मिला था 1868, अठारह सौ अड़सठ, जबकि 2013 में रुड़की को नगर निगम का दर्जा दिया गया। रुद्रपुर की बात करते हैं तो अट्ठा-, 1970 में रुद्रपुर को नगर पालिका का दर्जा मिला, जबकि 2013 में रुद्रपुर को नगर निगम घोषित किया गया। काशीपुर की अगर हम बात करते हैं तो, तो काशीपुर देखिए 1872 में नगर पालिका बनी थी और काशीपुर नगर निगम में हमारी चेंज हुई 2013 में। ऋषिकेश और कोटद्वार हमारे रिसेंट नगर निगम थे जो कि 2017 में बनाए गए थे। ऋषिकेश नगर पालिका की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में और कोटद्वार नगर पालिका की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। तो नगर पालिका रहे पहले ही है, फिर उसके बाद जनसंख्या, किसी भी शहर की जनसंख्या बढ़ते रहती है, जनसंख्या वृद्धि आज एक चुनौती है, तो शहर की जनसंख्या बढ़ती रहती है, सेंसस होती है, काउंटिंग के बाद जैसे ही लगता है कि पॉपुलेशन उस मार्क से ऊपर पहुंच गए कि नगर पालिका का दर्जा नगर निगम में कर दिया जाए, तो फिर ये नगर निगम का दर्जा मिल जाता है, ठीक है। तो ये हमारा नगर पंचायत, नगर पालिका और नगर निगम, आप अच्छे से समझ गए होंगे। ये टॉपिक मैं पहले परीक्षा वाले जो हमारा महाकुंभ चल रहा है उसमें भी बता चुका हूँ, जो हमने पहला चैप्टर कराया था उत्तराखंड राज्य का प्रशासनिक और राजनीतिक ढांचा वाला, तो उसमें हमने ये डिस्कस कर लिया था, ठीक है, क्या होते हैं चीज़ें। अब कुछ एडिशनल पॉइंट्स की बात करते हैं तो उत्तर भारत की पहली नगर पालिका कभी क्वेश्चन बनेगा तो नैनीताल नगर पालिका स्थापना कब हुई थी, तो 3 अक्टूबर 1850 में स्थापना हुई थी, ठीक है, महत्वपूर्ण है 3 अक्टूबर 1850, अच्छे से याद रखिएगा इसको। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, जितने भी हमारे नगर पालिकाएं हैं, नगर निगम हैं और नगर पंचायतें हैं, इनको देखने के लिए राज्य में कुछ महत्वपूर्ण निकायों का भी गठन किया गया है, ठीक है। आ, जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं सूडा की, राज्य नगरीय विकास अभिकरण, इसकी स्थापना कब हुई थी, क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो सूडा का मतलब हो गया स्टेट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। लेकिन इससे पहले क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि उत्तराखंड राज्य में नगरीय निकाय प्रणाली किस वर्ष शुरू हुई थी, तो 1916 में ये शुरू हुई थी नगरीय निकाय प्रणाली। ये क्वेश्चन बना भी था प्रीवियस किसी ग्रुप सी एग्जाम में। तो नगरीय स्वशासन या नगरीय निकाय प्रणाली शुरू हो गई थी उत्तराखंड राज्य में 1916 में, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं सूडा की, तो सूडा की स्थापना हुई थी 6 जुलाई 2001, बहुत ही महत्वपूर्ण है। राज्य नगरीय विकास अभिकरण सूडा 6 जुलाई 2001।
इसके बाद बात करते हैं दोस्तों हमारा नगरीय विकास अभिकरण। तो नगरीय विकास अभिकरण अलग है, राज्य नगरीय विकास अभिकरण अलग है। नगरीय विकास अभिकरण ये काम करता है दोस्तों जनपद स्तरों में, सभी जनपदों में रहता है ये, ठीक है। और जनपद स्तर पे दोस्तों इसको हम अलग नाम से भी जानते हैं, जिला नगरीय विकास अभिकरण भी बोलते हैं इसको, डूडा भी बोलते हैं, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। और यहाँ पर देखिए दोनों में अंतर समझिएगा। अगर क्वेश्चन कभी बनता है कि स्टेट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी राज्य नगरीय विकास अभिकरण कब स्थापित हुआ, तो 6 जुलाई 2001 को। और वहीं अगर क्वेश्चन बनता है कि नगरीय विकास अभिकरण ऊडा कब स्थापित हुआ, तो 2 दिसंबर 2002 को, ठीक है। इसके अलावा कभी क्वेश्चन बन सकता है हमारे जो मसूरी देहरादून, देहरादून मसूरी विकास प्राधिकरण है, यानी कि हमारा मसूरी देहरादून डेवलपमेंट अथॉरिटी, तो इसकी स्थापना होती है हमारी 29 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को, ठीक है, 29 अक्टूबर 1984 को। और वहीं बात करते हैं एच डी ए की, तो एच डी ए हमारा हरिद्वार विकास प्राधिकरण, हरिद्वार डेवलपमेंट अथॉरिटी, और ये स्थापित होती है 2 मई उन्नीस सौ छियासी को, ठीक है। ऐसे हमारा बहुत से हैं अभी, जैसे दून घाटी विकास प्राधिकरण भी हुआ, दून घाटी विकास प्राधिकरण की स्थापना है 11 मार्च उन्नीस सौ सतासी, ठीक है, 11 मार्च उन्नीस सौ सतासी, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, ये आपने याद रखने हैं। तो क्वेश्चन देखिए, अगर कभी भी नगरीय प्रणाली से क्वेश्चन बनता है तो सबसे पहले ये बनेगा कि नगरीय स्वशासन प्रणाली या निकाय प्रणाली की शुरुआत कब से होती है उत्तराखंड में, तो 1916। इसके अलावा उत्तराखंड राज्य की पहली नगरपालिका नैनीताल, उत्तर भारत की पहली नगरपालिका हमारे नैनीताल, ठीक है। फिर से बोल रहा हूँ, शिमला मत कर देना ऑप्शन में, क्योंकि कन्फ्यूजन रहता है इसमें बहुत बड़ा। और इसके अलावा जितने भी हमारे नगर पालिकाएँ थी मुख्य मुख्य कब गठित हुई थी और इसका नगर निगम में परिवर्तन कब हुआ, तो ये आपने जान लिया। चलिए आप कुछ अन्य पॉइंट देखते हैं। तो वर्तमान समय में राज्य में कुल नगर निगम है आठ। कितने नगर निगम है? आठ। कौन कौन से हो गए भैया? तो सबसे पहला नगर निगम है देहरादून, उसके बाद हल्द्वानी, फिर उसके बाद हरिद्वार, रुड़की, रुद्रपुर, काशीपुर, ऋषिकेश, कोटद्वार, ठीक है। ये आठ हमारे नगर निगम है। राज्य में कुल नगर पालिकाएं हैं भैया 2021 तक तो 41 नगर पालिकाएं हैं, और राज्य में कुल नगर पंचायत है तो 44। अभी रिसेंटली 43 थे, लेकिन अभी हाल में एक नगर पंचायत और जुड़ गई है उत्तराखंड राज्य में, जिसका नाम है कौसानी। कौसानी को नगर पंचायत का दर्जा दिया गया है। हालांकि कौसानी की जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पे फुलफिल नहीं करती क्राइटेरिया को, कि क्योंकि नगर पंचायत बनाने के लिए कम से कम 5000 की आबादी होनी चाहिए, जबकि कौसानी की जनसंख्या ढाई हज़ार है मात्र। लेकिन उसके बावजूद भी गवर्नमेंट ने वहाँ के महत्वता को देखते हुए कौसानी को नगर पंचायत का दर्जा दे दिया है। तो अब नगर पंचायत वर्तमान में 44 हो गए हैं उत्तराखंड राज्य में, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इनको आप याद रखिएगा। इसके अलावा देखिए दोस्तों, अगला एक वीडियो आएगा जिसमें हम देखेंगे नगरीय जो हमारे अभी हमने पढ़ा ना राज्य नगरीय विकास अभिकरण सूडा, तो सूडा के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं भी चल रही हैं राज्यों राज्य में नगरों हेतु, तो इन योजनाओं के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि हमारा कुछ महत्वपूर्ण नाम बोलूँ मैं, जैसे शहरी स्वच्छता नीति हो गई, शहरी आजीविका मिशन कब शुरू हुआ, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट क्या है उत्तराखंड में, कहाँ कहाँ पे चल रहा है, क्या इसके रिजल्ट्स हैं, कुछ इस पर डिस्कस करेंगे हम। इसके साथ साथ राज्य के कुछ कैंटोनमेंट बोर्ड्स हैं जो महत्वपूर्ण हैं, उनको डिस्कस करेंगे।
तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में दोस्तों, तब तक आप लोग अच्छे से अपनी स्टडी करें, खूब रिवीजन करें। Take care, bye bye.